एक और दशक में चंद्रमा भयानक खत्रे का कारण बनने जा रहा है। तुत्वी की परिक्रमा करते हुए कख्षा में अपने ये गुदगुदाते पैरी के लिए चांद की वर सनय के सदी के तीसरे दशक में इशरबार लेकर आने वाली है। और टैन साल में समुद्र और महासागरों में बार के खत्रे के चरमस्तर की खोशना की गई थी। जो बहुत बार होगा। सन्युक्त राजिय अमेरिका सहित्त के किनारे कई शहर और ग्रामी शेत्र महीनों तक चल्मद में रहेंगे। अमेरिकी अंतरिक्ष एजिंसी नासा ने ये चौकाने वाली खबर दी है। ये अध्यान अंतराश्ट्री ये भईयानिक पत्र का नेचर क्लाइमिट चेंज में प्रकाशित हुआ है। अध्यान त्यानुसार चंडरमा उनीकक्षा में धोड़ासा जोकाव के साथ पृत्री की परिक्रमा करता है। और निश्व अंत्राल पर चंदमा को अपने हिंद पैरों पर लहराता है पुत्री की परिक्रमा करने के रास्ते में चंदमा का सारे सिस्टी साल का चक्र है सारे इंटीन साल की इस वधी के आधे हिस्से के लिए दुनिया के महासागरों और महासागरों में जवार भाटा जवार से अधिक है चक्र का दूसरा अधाबाग उलोग जाता है विश्व के सभी समूद्रों में जवार की मात्रा और तीवता जवार से अधिक होती है चंद्रमा की तक्षा के वर्तमान चरव में तुद्वी के सभी महासागर, महासागरों में जवार की मात्रा और तीवता जवार की तुलना में थोड़ी अधिक है लेकिन इस सदी के तीसरे तक्षक के बाद जल्दी ये बदल जाएगा सवार उट सकता है कि परिक्रमा के दौरान ऐसी घटना पहले भी हो चुकी है लेकिन इस बार ये अमेरिका समेट लगबग सभी तक्षक देशों में भयानत बाव लाने वाली है भारत भी अपनी लंबी तक्षक के कारणे श्रेणी में आता है नासा के मुख्य पशासत बिल पेलसन ने कहा चलवायू परिवर्तन वाविन और तेजी से समुद्र के स्तर में विर्धी इसके लिए जिम्मेदार है जो पिछले 300 सालों में रिकॉर्ड पहले ही बना चुकी है अगर बाजार में गर्मी जारी रही तो समुद्र का स्तर और बढ़ जाएगा इसके अलावा चंद्रमा के लिए जोआर की मात्रा और तीवता में विर्धी हुई है नतीच दन सन्योत राज अमेरिका सहित दुनिया की अधिकान श्टकिये देश लंबे समय तक पानी के नीच रहेंगे नासा का अनुमान है कि अकेले सन्योत राज के तक ये शहरों में तीन दश्कों में कम से कम तीन से चार गुना सबसे खराब बार का अनुभग होगा हाना कि यह पूरे साल नहीं होगा साल के कई महीनों तक चलेगा उसके लिए सामान्य जीवन को काफी नुकसान होगा दोस्तों और वीडियो देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें कमेंट बॉक्स में अपनी मैं तकूर प्रतिक्रिया को लाइक करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद